इटारसी में सरकारी अस्पताल कॉम्प्लेक्स में स्थित दो पटाखा दुकानों पर होशंगाबाद पुलिस की विशेष टीम और इटारसी पुलिस ने संयुक्त छापामार कार्रवाई करते हुए भारी मात्रा में बिना लाइसेंस बेचे जा रहे पटाखे जब्त किए। दोनों दुकान संचालकों को हिरासत में भी ले लिया है। पुलिस ने मेहरा गाँव स्थित दोनों दुकानदारों के गोदाम पर भी छापा मारकर बड़ी मात्रा में पटाखे जब्त किए हैं। हमारे संवाददाता आशुतोष सराठे ने बताया कि इटारसी में प्रदीप जैन और कमल जैन की दो दुकानों से बिना लाइसेंस भारी मात्रा में रखे गए पटाखों का जखीरा बरामद किया गया। इसी प्रकार संयुक्त पुलिस टीम ने मेहरा गाँव में प्रदीप जैन के गोदाम पर छापा मारकर वहाँ भी बिना लाइसेंस के भारी मात्रा में संग्रह कर रखे गए पटाखों को जब्त किया। इटारसी पुलिस ने प्रकाश पिता कमल जैन एवं प्रदीप जैन दोनों पर मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया गया है। दोनों कार्रवाइयों में संयुक्त पुलिस टीम ने दो ट्रक अवैध पटाखे बरामद किए हैं।
सूचना जैसे प्राप्त हुई थी कि यहाँ जो पटाखे हैं, पटाखे विक्रेताओं द्वारा जो है अवैध रूप से इसका जो है संग्रहण करके रखा गया है। जिस तारतम्य में आज इटारसी पुलिस के द्वारा जो है यहाँ पर उपस्थित होकर सभी इनके दोनों दुकानें और गोदाम इत्यादि पर जो है यहाँ पर चेकिंग की गई है। चेक करने पर जो है ये पाया गया कि इनके पास में भारी मात्रा में जो सामग्री, पटाखे सामग्री जो है मिले हैं। इसी आधार पर जो है दोनों दोनों दुकानें और ये पटाखे गोदाम, इन दोनों दुकानों के अतिरिक्त यहाँ पर कार्रवाई की कार्रवाई की जा रही है।